आज ही Doubtnut App डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी MATHS, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सॉल्यूशन पाओ। Download now.
हेलो दोस्तों, आइए देखते हैं एक प्रश्न। एक संचयी बारंबारता बंटन सारणी नीचे दी गई है, इसे एक बारंबारता बंटन सारणी में परिवर्तित कीजिए। और ये जो हमें सारणी दी गई है ये 45 से नीचे, 60 से नीचे, पिछहत्तर से नीचे, नब्बे से नीचे, 105 से नीचे, 120 से नीचे और छात्रों की संख्या, ये हमें अंक दिए थे। तो ये जो हमें सारणी दी है ये हमें से नीचे, से नीचे या कह सकते हैं कि से कम प्रकार की हमें सारणी दी हुई है। से नीचे या से कम दोनों एक ही बात है। से कम या से नीचे प्रकार की हमें सारणी दी हुई है और इसे हमें साधारण बारंबारता सारणी में बनाना है। तो हम यहाँ पर क्या करेंगे, यहाँ पर हम लिखेंगे वर्ग अंतराल, ठीक है, वर्ग अंतराल, और यहाँ पर हम लिखेंगे साधारण बारंबारता, साधारण बारंबारता। तो देखिए अब 45 से नीचे, 45 से नीचे जो होता है तो उसमें हम क्या करते हैं, इसमें हम उच्च सीमा को लेते हैं, इसमें हम उच्च सीमा को लेते हैं। से नीचे प्रकार की सारणी बनाने में हम उच्च सीमा को लेते हैं। इसका मतलब ये है कि ये जो 45 है ये हमारी उच्च सीमा है, तो 45 तो हमारी उच्च सीमा हो गई। तो फिर निम्न सीमा क्या होगी, निम्न सीमा हमारी शून्य होगी, यानी शून्य से लेके 45 तक जो है वर्ग अंतराल बनेगा। अब शून्य से लेके 45 तक के कितने छात्र होंगे, शून्य छात्र हैं, ठीक है। उसके बाद अगला है 60 से नीचे, ठीक है। तो ये जो 60 है ये तो हमारी उच्च सीमा हो जाएगी, ठीक है, क्योंकि से नीचे या से आ, कम प्रकार में हम उच्च सीमा को लेते हैं, तो ये 60 से नीचे जो है ये 60 हमारा क्या हो जाएगी, उच्च सीमा। और निम्न सीमा क्या होगी हमारी, निम्न सीमा हमारी 45 होगी, क्योंकि 45 यहाँ पर उच्च सीमा है तो अगले अंतराल में 45 हमारी निम्न सीमा होगी, तो 45 से 60 अगला हमारा अंतराल बन जाएगा, ठीक है। अब 45 से 60 के बीच में कितने छात्र हैं, तो देखिए 60 से नीचे वाले 8 छात्र हैं और 45 से नीचे वाले शून्य छात्र हैं। तो हम क्या करेंगे कि इस 8 में से इस शून्य को घटा देंगे, तो 8 में से जब शून्य घटाएंगे तो कितना आएगा, 8 आ जाएगा, यानी कि 45 से 60 के बीच में अंक पाने वाले 8 छात्र हैं, ठीक है। अब अगला है 75 से नीचे, तो 75 हमारा क्या हो जाएगा, उच्च सीमा हो जाएगी, तो हमारा वर्ग अंतराल बनेगा 75। और कहाँ से कहाँ से शुरू होगा ये, 60 से शुरू होगा, क्योंकि 60 यहाँ तक आ गया था। अब 60 से 75 के बीच में कितने बच्चों ने अंक पाए हैं, तो देखिए 75 से नीचे तो बच्चे ने अंक पाए हैं 23, ठीक है, 75 से कम वाले, और 60 से कम वाले कितने हैं, 8 हैं।
तो हम क्या करेंगे कि साठ पिछहत्तर से नीचे वाले जो ये तेईस बच्चे हैं, इसमें से हम साठ से नीचे वाले यानी कि आठ बच्चों को घटा देंगे तो तेरह में से आठ जाएगा पाँच और ये आ जाएगा पंद्रह। यानी पंद्रह बच्चे ऐसे हैं जो साठ से पिछहत्तर के बीच में जिन्होंने नंबर पाए हैं, ठीक है। अच्छा, अब इसके बाद नब्बे से नीचे, तो अगला जो हमारा अंतराल बनेगा वो कहाँ से बनेगा? पिछहत्तर से नब्बे तक बनेगा। अब पिछहत्तर से नब्बे के बीच में कितने बच्चे होंगे? अड़तालीस बच्चे ऐसे हैं जिनके नब्बे से कम है नंबर, और तेईस बच्चे ऐसे हैं जिनके पिछहत्तर से नीचे हैं। तो हम क्या करेंगे, ये जो तेईस हैं ये हम अड़तालीस में से घटा देंगे, तो आठ में से तीन जाएगा पाँच और चार में से दो गया दो, ठीक है। तो यानी कि पच्चीस बच्चे ऐसे हैं जिनके नंबर कहाँ से कहाँ तक हैं? अड़तालीस से पच्चीस बच्चे ऐसे हैं जिनके नंबर पिछहत्तर से नब्बे के बीच में हैं। उसके बाद अगला है 105 से नीचे, तो 105 हमारी क्या हो जाएगी? उच्च सीमा होगी, तो ये तो आ गया हमारा 105, और इसकी निम्न सीमा होगी हमारी 90, तो यानी 90 से 105 के बीच में कितने बच्चे हैं? अब देखिए 105 से नीचे तो पिचासी बच्चे हैं, और 90 से नीचे कितने बच्चे हैं? 90 से नीचे 48 बच्चे हैं, बाकी सब फिर 90 से ऊपर हैं। तो ये 15 में से 8 जाएगा 7 और 7 में से 4 गया 3, यानी 37 बच्चे ऐसे हैं जिनके किससे किसके बीच में है नंबर? 90 से 120, 105 के बीच में है। फिर अगला है 120 से नीचे, तो 120 से नीचे कितने बच्चे हैं? 116, तो इसका तो उच्च सीमा हमारी हो जाएगी 120 और निम्न सीमा होगी 105, ठीक है। और 105 से कम वाले कितने बच्चे हैं? पिचासी बच्चे हैं, तो इसको हम इसमें से घटा देंगे, तो 16 में से 5 जाएगा तो कितना आएगा? 6 में से 5 गया 1 और 11 में से 8 गया 3, यानी 31 बच्चे ऐसे हैं जिनके नंबर एक सौ पंद्रह, एक सौ पाँच से 120 के बीच में है। तो ये हमारी साधारण वर्ग अंतराल और बारंबारता सारणी बनकर तैयार है।
Class सिक्स से ट्वेल्थ से लेके NEET I I T JEE mains और एडवांस के लेवल तक दस मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut App या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।